भारत संक्रमण के उस बिंदु पर पहुंच चुका है जहां पर हम रूरल सोसाइटी से अर्बन सोसाइटी की ओर बढ़ रहे हैं। 2030 तक 40.76% जनसंख्या शहरों में रह रही होगी, यानी कि अर्बनाइजेशन काफ़ी तीव्र गति से भारत में बढ़ रहा है। देखिए, अर्बनाइजेशन कोई बुरी बात भी नहीं है। शहरीकरण किसी भी देश की समृद्धि के लिए एक महत्वपूर्ण घटक माना जाता है, लेकिन हमारे देश के साथ एक समस्या ये है कि जिस गति से अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है उस गति से जो अर्बन प्लानिंग मशीनरी थी, अर्बन प्लानिंग टेक्नोलॉजीज थी, वो नहीं बढ़ी है। इसके कारण शहरों को बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें से एक सबसे मुश्किल और जो चैलेंजिंग चुनौती है वो है शहरी बाढ़ यानी कि Urban Flood. आज के वीडियो में Urban Flood के बारे में हम चर्चा करेंगे। Urban Flood होती क्या है, Urban Flood के मानवीय जनित कारण क्या है, पर्यावरणीय जनित कारण क्या है, क्लाइमेट चेंज का इस पर किस प्रकार से प्रभाव पड़ रहा है, हीट आइलैंड्स का कैसे प्रभाव पड़ रहा है, क्या कुछ हम उपाय कर सकते हैं इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए। 2015 में चेन्नई में जो अर्बन बाढ़ आई थी उसको हम अभी तक भूले भी नहीं थे कि उसके बाद बेंगलुरु और असम में जो आने वाली बाढ़ है उन्होंने फिर से एक बार तबाही का मंजर हम सभी को दिखाया। तो ये टॉपिक हम पढ़ क्यों रहे हैं, क्या ये करंट में है सिर्फ इसीलिए? जी नहीं, ये करंट में तो है ही, इसके अलावा जो हमारा इन्वायरमेंट का सिलेबस है उसी के साथ Disaster Management हमारे mains में जो है पूछा जाता है, और Disaster Management के अंदर Flood और Flood के अंदर Urban Flood, ये ऐसा टॉपिक है जो न सिर्फ prelims के लिए बल्कि mains की परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो आइए आज की वीडियो में इस टॉपिक को बेहद डिटेल्स के साथ समझने का एक प्रयास करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्राची, Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर हमेशा की तरह आप सभी का मैं बेहद स्वागत करती हूँ। आइए शुरुआत करते हैं न्यूज़पेपर्स के साथ कि आखिर समाचारों में क्या कुछ आ रहा है। तो ये सितंबर 2022 की एक न्यूज़ है जहाँ पे ये बताया गया था कि जो रेनबो ड्राइव फ्लडिंग है, some residents get notice for encroachment, ठीक है, यानी कि कुछ नागरिकों को इस बात के लिए नोटिस दिया गया कि आपने क्या किया था, इंक्रोचमेंट किया था, जिसकी वजह से शायद बाढ़ आई है। ये इंक्रोचमेंट क्या होता है, इसकी वजह से बाढ़ कैसे आती है, इन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखिए, हाल ही में जो भारत की तकनीकी राजधानी है बेंगलुरु, वहाँ पे एक बाढ़ की घटना हुई है जो कि अभूतपूर्व घटना थी। ऐसी बाढ़ पहले भी आ चुकी है कोची में, मुंबई में, चेन्नई मैंने आपको बताया था, और इसके अलावा हैदराबाद में भी। यानी कि ये एक ऐसा फिनोमिना है जिसको हम रेगुलर बेस पर जो है झेल रहे हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, Two of Bangalore most coveted gated communities among the worst hit by the flooding. Gating कम्युनिटीज़ क्या होती है? देखिए एक सोसाइटी होती है जिसका एक प्रॉपर गेट होता है, जहाँ पे आपने देखा होगा वॉचमैन वगैरह बैठे रहते हैं, आप जब तक एंटर नहीं करेंगे आपको अंदर जाने नहीं देते, उस तरह की गेटिंग सोसाइटीज़ होती है। तो यहाँ पे बताया गया है कि वर्स्ट हिट हुई है कुछ सोसाइटी। देखिए माना जाता है जो गेटेड सोसाइटीज़ होती है बहुत अच्छी होती है, वहाँ पे रहना भी थोड़ा महंगा होता है, लेकिन अगर वहाँ भी इस तरह की समस्या देखने को मिल रही है तो इसका मतलब हमारे यहाँ जो अर्बन की प्लानिंग है, जो हम शहरों को बसा रहे हैं, जो हम नया कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, उसमें कुछ तो प्रॉब्लम है, कुछ तो फंडामेंटल देखिए प्रॉब्लम है। जैसे आप देखेंगे जब 2020 में हैदराबाद के अंदर बाढ़ आई थी तो हज़ारों घर जो है पानी के अंदर तबाह हो गए थे। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है यहाँ पर कि जो Urban Flood है, शहरी बाढ़ है, वो आखिर क्या है? तो सबसे पहले तो ये पता हो। तो यहाँ पे देखिए जो शहरी एरिया है, खासकर जो मोस्टली क्या है, डेंस बसा हुआ क्षेत्र है, यानी कि जहाँ पे जो जनसंख्या का घनत्व है वो ज़्यादा है। इस बात का क्या मतलब हुआ, एक छोटे से क्षेत्र में जब ज़्यादा लोग रहते हो, मतलब मोर डेंसिटी के साथ वहाँ पे लोग रहते हैं, इस एरिया में जब बारिश ज़्यादा हो जाए, जितनी वहाँ पे एवरेज बारिश होती है उससे काफ़ी ज़्यादा बारिश हो जाए और पुअर ड्रेनेज सिस्टम की वजह से, यानी कि नालियाँ गटर वगैरह आपके अगर ढंग से बने हुए नहीं हैं, तो पुअर ड्रेनेज सिस्टम की वजह से जो वाटर भर जाता है और वो शहरों में आवासीय जो आपके इलाके हैं उनमें, ठीक है, इन सब में जब भर जाता है तो वो जो एक फ्लडिंग वाली सिचुएशन आती है उसी को शहरी बाढ़ कहते हैं। देखिए रूरल एरिया में क्या होता है, एक तो वहाँ पे कच्ची ज़मीन बहुत मिलती है, पोरस लैंड उसको बोलते हैं, पानी आता है कच्ची ज़मीन में समा जाता है। शहरों के साथ समस्या ये है, हमने चीज़ों को क्या कर दिया है, सीमेंटेड कर दिया है, ज़मीन को हमने पक्का कर दिया है, तो पानी जब उसमें गिरता है वो ज़मीन अपने अंदर सोख नहीं पाती, वो क्या करता है, बहता है। उसी पानी को बहते हुए को अगर हम प्रॉपर ड्रेनेज नहीं देंगे, उसके निकलने का रास्ता नहीं देंगे, तो वो क्या है, सिटीज़ वगैरह को क्लॉग करना शुरू कर देगा। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, जब हमारे ड्रेनेज सिस्टम की कैपेसिटी से ज़्यादा रेनफॉल हो जाए तो शहरी बाढ़ जैसी समस्या हमें फेस करने को मिलती है। और ये जो हमारे जो लैंड है, शहर की जो ज़मीन है, वहाँ की जो प्रॉपर्टी है, उसका इनोडेशन कर देती है। ठीक है, एक तरीके से इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, नदियों का जो उच्च बहाव होता है या फिर उच्च ज्वार आ जाए, हाई टाइड्स आ जाए, या फिर बहुत भारी बारिश हो जाए, या शहर आपके कुछ इस तरीके से बसे हुए कि बर्फ़ अगर ज़्यादा पिघल गई और नदियों में ज़्यादा पानी हो गया है और नदियों का ज़्यादा पानी समाहित करने के लिए नदियों में स्पेस नहीं बचा है, इन सारी वजह से, या फिर अगर कोई लेक थी, अगर वो लेक की संरचना टूट जाए तो उस लेक के अंदर जो पानी उसने होल्ड करके रखा हुआ था वो अगर बह जाए, तो इन सारे कारणों की वजह से क्या है, शहरी बाढ़ आ सकती है। तो these are some factors, इनको थोड़ा सा याद रखिएगा। अब इसके बाद बात हम करते हैं ये देखिए जब इस तरह से एक पूरी स्थिति आ जाती है, रेस्क्यू टीम जो है फिलहाल बचाने की बात कर रही है। तो देखिए बात आती है कि पूरी ही दुनिया में, सिर्फ भारत की ही बात नहीं है, पूरी दुनिया में जो अनप्लान्ड अनियोजित जो अर्बनाइजेशन हुआ है, अनियोजित जो शहरीकरण हुआ है, इसकी वजह से शहरी बाढ़ की समस्या काफ़ी झेलने को मिल रही है। और आगे हम बात करेंगे कि चीन ने इसको लेकर कदम उठाने शुरू भी किए, स्पॉन्ज सिटी का कॉन्सेप्ट वो लेकर आए हैं। स्पॉन्ज सिटी का कॉन्सेप्ट, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो देखिए क्या होता है, जनरली जो हमारे ड्रेनेज सिस्टम है, देखिए जनसंख्या ज़्यादा हो रही है लेकिन भूमि तो उतनी है भाई, भारत की जो सीमाएं हैं वो तो उतनी है, एक राज्य की जो सीमा है, लेकिन लोग क्या है दिन पे दिन बढ़ रहे हैं। हर किसी को फैक्ट्री भी लगानी है, हर किसी को घर बनाना है, हर किसी को पार्किंग भी करनी है, यानी कि एवरीवन नीड्स अ, आप लैंड जो है हर किसी को चाहिए, ये बेसिकली मैं कह रही हूँ। तो ज़मीन जब उतनी ही है तो लोग क्या करेंगे, जहाँ पे अवेलेबल ज़मीन थी, जैसे अगर कोई नाला था जिसमें पानी बहता था, उसमें उसको मिट्टी से भर के क्या है उसका एरिया छोटा कर देंगे और वहाँ पे कुछ बना लेंगे। नदियों को आज जो है इंक्रोचमेंट करेंगे, मतलब क्या करेंगे, नदियों का जो एक आप कह सकते हैं आसपास का एरिया होता है जो इसलिए खाली छोड़ा जाता है कि जब कभी ज़्यादा बारिश होगी और नदी में पानी ज़्यादा आएगा तो नदी का अपना विस्तार होगा, तो उस विस्तार की ज़मीन हमें खाली छोड़ के रखनी पड़ती है। लेकिन वहाँ भी आपने क्या किया है, वहाँ पे होटल्स बना लिए, रेस्टोरेंट्स बना लिए, टूरिज्म एक्टिविटीज़ को आप बढ़ावा दे रहे हो। तो बेसिकली जब आप पानी को ना तो ज़मीन के रास्ते सोखने का रास्ता दे रहे हो, ना ही आप नदी नालों के जरिए जाने का रास्ता दे रहे हो, तो पानी कहाँ जाएगा, पानी तो हमारे ही घरों में भरेगा। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से दरअसल अर्बन बाढ़ आती है। जो लो लेइंग एरिया होते हैं, नीचे बसे जो एरिया हैं, वहाँ पे जब आप इंक्रोचमेंट कर देते हैं लेक्स पर, जो वेटलैंड्स हैं उनके ऊपर, जो रिवर बेड्स हैं उनके ऊपर, तो ये समस्या क्या है और ज़्यादा गंभीर हो जाती है। और इसकी वजह से ही क्या होता है कि जो स्ट्रॉन्ग वाटर आता है, यानी कि बहुत सारा पानी इकट्ठा जब एक साथ आता है, उसको भी जाने का रास्ता नहीं मिलता, तो स्ट्रॉन्ग वाटर सोर्सेज जो है हमें फेस करने पड़ते हैं। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अच्छा, नासा ने एक स्टडी की थी जिसको यहाँ बताना ज़रूरी है और mains में आप इसका यूज़ कीजिएगा कि जो अर्बन हीटलैंड इफेक्ट है, अगर वो अर्बन हीटलैंड इफेक्ट ज़्यादा बढ़ता है तो उसकी वजह से शहरी बाढ़ भी ज़्यादा आती है। इस बात का क्या मतलब है मैं आपको समझा देती हूँ। तो अर्बन जो हीटलैंड है उसकी वजह से बारिश पे क्या असर पड़ता है इसको थोड़ा सा समझते हैं। मान लीजिए ये क्या है, आपके जो है शहर बसे हुए हैं, बिल्डिंग्स यहाँ पर बसी हुई है, क्योंकि ये काफ़ी पास-पास है और ये एक बेसिकली, अ, आप कह सकते हैं रूरल एरिया है जहाँ पे ट्री वगैरह है, तो क्योंकि ये पास-पास है, पूरा कंस्ट्रक्शन है, तो धीरे-धीरे यहाँ पे क्या होगा, हीट जो है इकट्ठी हो जाएगी। उस हीट के इकट्ठे होने की वजह से क्या होगा, यहाँ पे हीट डोम बन जाता है, यानी कि उल्टे कटोरी जैसी एक शेप बन जाती है जो पूरी गर्म हवा से भरी हुई होती है। तो ये जो शहर है जिनके बीच में काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं जो हमारा टेम्परेचर है वो क्या हो गया है, हाई हो गया है, तो यहाँ पे एक अर्बन हीट आइलैंड जैसा इफेक्ट हो गया है।
अब मान लीजिए जो ये रूरल एरिया था, यहाँ पे अगर बारिश होती है तो आराम से एक तो कच्ची मिट्टी है वो उसको सोख लेगी, दूसरा नदी नालों में स्पेस काफ़ी है वहाँ चला जाएगा, दूसरा बादल क्या है अलग अलग एरिया में आके बारिश करते हैं आराम से, तो कोई दिक्कत नहीं होती। तो अब देखिए, अब ये जो गर्म हवा है ये अगर ऊपर जा रही है तो जो बादल हमारे नीचे थे वो भी क्या है ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। अब ये जो बादल ऊपर हाइट पे चले जाते हैं और साथ में क्या है एक ही जगह इकट्ठे हो जाएंगे। ये बादल फैले हुए होते तो एक बड़े एरिया में बारिश करते, बट इस हीट डोम इफेक्ट की वजह से, इस हीट आइलैंड इफेक्ट की वजह से बादल गर्म हवा से ऊपर चले जाते हैं और फिर ये लोकलाइज्ड बारिश बेसिकली करते हैं, छोटे एरिया में ज़्यादा बारिश ये करते हैं। और जब छोटे एरिया में ज़्यादा बारिश होती है, जहाँ का ड्रेनेज सिस्टम ऑलरेडी क्या है ख़राब हो रखा है, नदी नालों पर आपने क्या है जो है मकान बना लिए हैं, आसपास एरिया नहीं छोड़ा, तो वहाँ पे पूरा क्या है पानी भर जाता है। और इसी वजह से फिर हमें क्या है नासा की जो स्टडी है उसको सच मानना पड़ता है कि अर्बन हीट आइलैंड इफेक्ट की वजह से जो अर्बन फ्लड्स हैं वो बढ़ती हैं। तो अगर mains में इस तरह के पॉइंट्स आप लिखेंगे, इस तरह के डायग्राम्स बनाएंगे तो एडिशनल मार्क्स तो आपको मिलेंगे ही। prelims में भी इस तरह की चीज़ें आपसे एक स्टेटमेंट के रूप में पूछी जा सकती है, इनको क्या है थोड़ा सा याद रखने की कोशिश कीजिएगा। तो अब देखिए ये हम समझ गए। अब हम बात करते हैं कि शहरी बाढ़ की वजह से नुकसान ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि एक तो क्या है सारी फैक्ट्रीज जो आपकी प्रॉपर्टीज़ है, ऑफिसेज है, वो शहरों में ज़्यादा बसे हुए हैं, फिर लोगों का घनत्व शहरों में ज़्यादा है, तो इसकी वजह से हानि भी ज़्यादा होती है। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या बताया हुआ है कि अधिक आबादी वाले जो क्षेत्र होते हैं उसमें जो जल निकासी प्रणालियाँ वो सीमित होती हैं और भारी बारिश का सामना करने में वो सक्षम नहीं होती, इस वजह से फाइनली क्या है हमें Urban Flood को देखना पड़ता है। ठीक है, इतनी जो है कॉन्सेप्ट हमारी क्लियर हो गई। अब देखिए Niti ayog ने जो भारत की शहरी नियोजन क्षमता है उस पर एक रिपोर्ट जारी की थी, जहां पे ये बताया गया है कि शहरी नियोजन पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया है और 7,933 जो शहरी बस्तियां हैं उनमें से 65 के पास तो कोई 65% के पास तो कोई मास्टर प्लान ही नहीं है। यानी कि सिटीज़ को लेके they don't have any master plan कि अगर कुछ हो जाए, कुछ अगर Disaster Management की सिचुएशन हो या कुछ Disaster Management अगर करना हो या कुछ भी ऐसी सिचुएशन हो तो कैसे काम करना है। तो बेसिकली मैंने क्या बताया, जो हमारी सिटीज़ हैं वो बेहद अनप्लान्ड तरीके से बेसिकली बदल रही हैं। अब देखिए शहरी बाढ़ के कारण क्या है, ये तो हम समझ गए शहरी बाढ़ क्या है, बाकी चीज़ें कारण भी हमने कुछ कुछ समझे हैं। लेकिन फाइनली तो दो हेडिंग्स में इसको हम बांटेंगे, एक नेचुरल कारण जो प्राकृतिक होते हैं और दूसरे कौन से होंगे जो मानव जनित कारण होंगे। ठीक है, तो देखिए प्राकृतिक कारणों में सबसे पहली बात तो बात है हाई रेन। ठीक है, अब देखिए जितनी एवरेज बारिश किसी जगह होती है उससे जब बहुत ज़्यादा बारिश अगर कहीं पे हो जाए तो ऑब्वियसली बात है वहाँ पे क्या है, पानी भर जाएगा, पानी की अधिकता हो जाएगी, तो Flood जैसी एक सिचुएशन जो है फैलती है। और ये हाल के दिनों में ज़्यादा देखने को मिल रहा है क्योंकि जो आईएमडी है वो ये कहते हैं कि हाल के दिनों में जो भारतीय मानसून है वो काफ़ी अप्रत्याशित हो गया है, प्रिडिक्ट करना मुश्किल हो गया है कि कल क्या होगा, परसों मौसम कैसा रहेगा। तो जो क्लाइमेट चेंज है उसकी वजह से हमारे मौसम पे भी प्रभाव फाइनली पड़ रहा है। दूसरा क्या, स्टॉर्म सर्जेस आते हैं। देखिए इस पिक्चर की सहायता से थोड़ा सा समझिए, ये क्या है बेसिकली आपका यहाँ पे जो लाइन दिखाई दे रही है आपका मीन सी लेवल है, यानी कि बेसिकली आपका जो सी का पानी है वो यहाँ रहता है, लेकिन अगर नॉर्मल हाई टाइड आता है तो पानी बेसिकली यहाँ तक पहुंच जाता है, ठीक है। अगर स्ट्रॉम टाइड्स आते हैं, बहुत ही हाई टाइड्स आते हैं स्ट्रॉम सर्जेस के रूप में, भारी पानी के रूप में, तो पानी देखिए क्या है, पानी आपका क्या है अंदर चला जाएगा। तो ये जो हाई टाइड की वजह से पानी शहरों में घुस गया है, तो ज़्यादा पानी जब एक साथ आ गया, ये स्ट्रॉम सर्जेस आपके होते हैं। तो ये बेसिकली एक क्या है, बाढ़ का कारण बनते हैं। तीसरा देखिए भूजल स्तर। तो देखिए क्या होता है, अगर मान लीजिए जो हमारा वाटर है, ग्राउंड लेवल वाटर है, वो ज़्यादा बारिश की वजह से क्या है ऊपर आ गया है, ठीक है। तो जो बेसमेंट वाली इमारतें होती हैं, जो ग्राउंड फ्लोर से भी नीचे हमारा अंडरग्राउंड फ्लोर होता है, वहाँ पे कई बार पानी भरने की समस्या हो जाती है। तो ग्राउंड वाटर की ज़्यादा अधिकता की वजह से भी कई बार क्या होता है, हमें Urban Flood का सामना करना पड़ता है। देखिए इतनी सी बात समझ लीजिएगा, शहरों की जो बस्ती है, जो आबादी है, वहाँ पे सब ज़्यादा पानी हो जाए, whatever will be the reason, किसी भी कारण से, तो वो Urban Flooding की कैटेगरी में कहीं ना कहीं आती ही है। तो ये कुछ कारण थे जिनको आप कह सकते हैं नेचुरल कारण रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि वो कौन-कौन से एरियाज हैं इंडिया के जहाँ पे बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे ये आपका क्या है, पंजाब है, ठीक है, राजस्थान है, हरियाणा, दिल्ली, फिर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश, बिहार, ठीक है, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, गुजरात और यहाँ पे जो असम है, ठीक है, ये कुछ वैसी स्टेट्स हैं जो बेसिकली बाढ़ से ज़्यादा प्रभावित है और इन पे हमें थोड़ा सा क्या है फोकस करने की ज़रूरत है। अब हमने देखिए नेचुरल कॉजेज देख लिए, अब हम बात करते हैं मानव जो कारण है, मानवीय जनित कारण वो क्या क्या है। तो भारतीय शहर और जो कस्बे हैं, क्योंकि भूमि कीमतों में उनमें वृद्धि हो रही है और सिटीज़ में लैंड कम अवेलेबल है, बट हर कोई जो है शहरों में बसना चाहता है, तो ड्रेनेज चैनलों पर क्या है अतिक्रमण हो रहा है, जो मैं आपको पहले भी समझा चुकी हूँ। निचले इलाकों में देखिए जब विकासात्मक गतिविधियां होती हैं, खासकर झील और जो आर्द्र भूमि है, तो वहां पर भी क्या है उनके किनारों का अतिक्रमण हो रहा है, तो पानी होल्ड करने की कैपेसिटी उनकी खत्म हो रही है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बता देती हूँ। देखिए तो जैसे टूरिज्म हम इतना ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए कि उस उन टूरिज्म की एक्टिविटीज़ से जो प्रभाव पड़ रहा है इकोसिस्टम पे, वो वापस से हमें गिव बैक कर रहा है। जैसे जो केरल की कोल्लम में अष्टमुदी लेक है, उस लेक में बोटिंग की इतनी ज़्यादा एक्टिविटीज़ हुई कि ऑयल स्प्लेजेस की घटना वहाँ पे देखने लगी, तो लेक का इकोसिस्टम वहाँ से बिगड़ा है। तो उसकी वजह से क्या है, जो लेक की एक वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, उसका एक जो नेचुरल तरीका था वो जो है नुकसान में पड़ा है। इसके अलावा देखिए इलीगल माइनिंग एक्टिविटीज़ होती हैं, ठीक है, तो माइनिंग एक्टिविटीज़ की वजह से क्या होता है, जैसे आप मान के चलिए जोधपुर में जो जयसमंद लेक है, ठीक है, इसी तरह तमिलनाडु की जो कावेरी रिवर है, यहाँ पे जो उनकी वाटर रिटेंशन कैपेसिटी थी उसके साथ आपने काफ़ी छेड़छाड़ की है और आपने उनका जो है रेत की माइनिंग की है, तो जो स्पीड ऑफ वाटर है वो एक्चुअली तेज हुई है। इसके अलावा जो स्केल ऑफ वाटर फ्लो था वो इंक्रीज हुआ है, जिसकी वजह से बाढ़ जो है हमें झेलनी पड़ी है। इसके अलावा देखिए कई बार हम लोग क्या करते हैं, डैम वगैरह से पानी को एक साथ छोड़ देते हैं। जैसे डैम में पानी पहले से बहुत ज़्यादा था, बारिश आएगी हमें पता है, बट हमने टाइमली डिसीजन नहीं लिया। जब बारिश आ गई, डैम में भी एक हाई लेवल पर पानी पहुँच गया, तब हम डैम से एक साथ पानी छोड़ते हैं, तो इसकी वजह से भी देखिए बाढ़ हमें देखने को मिलती है। और ये अनप्लान्ड और अनशेड्यूल्ड जो रिलीज ऑफ वाटर होता है, इसकी वजह से काफ़ी दिक्कत मिलती है। और चेन्नई 2015 में जो बाढ़ आई थी उसके पीछे जो रिलीज़ किया था वाटर को बेसिकली कहाँ से, चिदम्बकम जो लेक है वहाँ से, वो एक बहुत बड़ा रीज़न था। तो इन कुछ चीज़ों को ध्यान रखिएगा। तो बारिश के पानी को सोखने वाले इलाके हमने अतिक्रमण कर लिए। जैसे अगर बेंगलुरु की बात करें जहाँ पे इतनी ज़्यादा बारिश होके प्रॉब्लम आ रही है, 1962 में जहाँ दो सौ बासठ झील थी, अब देखिए केवल 10 में ही पानी है, पानी ही नहीं रहा है लेक्स में, ठीक है। और जलवायु परिवर्तन के कारण जो भारी बारिश है वो बढ़ रही है। अब आप कहेंगे क्लाइमेट चेंज ये तो नेचुरल कोज है, नहीं, क्लाइमेट चेंज हो क्यों रहा है? हम मनुष्यों की वजह से, हम इतना ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं, हम क्लाइमेट चेंज कर रहे हैं, फाइनली वो क्लाइमेट हमें क्या है, गिव बैक कर रहा है। तो these are some factors जिनकी वजह से क्या है आपको बाढ़ देखने को मिल रही है। जैसे कि एग्जाम्पल मैंने आपको दिखाया है, ये बेसिकली चेन्नई का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो इसका जो सेकेंडरी रनवे है, ठीक है, वो जो रनवे है यहाँ पर आप देखेंगे ये एक सैटेलाइट इमेजेस, ये बेसिकली नदी का पूरा एरिया है, ठीक है। तो जो इसका सेकंड रनवे है वो नदी के इंटरसेक्शन पे बना हुआ है। आपने नदी को काट के यार रनवे बना दिया, ठीक है, तो नदी अपना पानी कहाँ लेके जाए। यही यहाँ पे दिखाया गया था कि जो अडियार रिवर है बेसिकली उसके इंटरसेक्शन पे चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का सेकेंडरी रनवे देखिए बना हुआ है, गूगल मैप से ली हुई है एक, एक इमेज है। तो just to give you an example कि किस तरीके से हम जो है चीज़ों को ख़राब कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब इसके अलावा देखिए कैग ने भी अपनी रिपोर्ट में ये बताया था कि जब आप अपवाह का पानी जो है वो निर्मित विचलन नहरों में बहता है, इसकी वजह से भी अचानक जो है बाढ़ आ जाती है। जल निकासी को लेके खराब नागरिक प्रबंधन है, हम लोग भी जो है अपने यहाँ घरों के आसपास नालियों को लेके लड़ाई झगड़ा तो कर लेते हैं, बट उनकी क्लीनिंग को लेके कोई काम नहीं करता। ठीक है, कैग को ये भी पता चला कि बेंगलुरु न्यायपालिका ने जो J N N U R L के तहत जो पैसा उनको मिला था, स्ट्रॉन्ग वाटर मैनेजमेंट फंड जो मिला था, इसका उन्होंने उचित रिकॉर्ड भी नहीं रखा। पैसा भी आपको मिल रहा है फिर भी बेटर यूज नहीं कर रहे हो। ठीक है, इसके अलावा देखिए जो नगर पालिका है और बैंगलोर विकास प्राधिकरण है, उनके बीच कोऑर्डिनेशन की भी कमी देखी गई, आपस में ही लड़ाई करते रहते हैं, तो चीज़ों को सॉल्व कैसे करेंगे, राइट। अब देखिए शहरी बाढ़ को कम कैसे किया जा सकता है, क्योंकि जब भी आप mains का एग्जाम एग्जाम्पल लिखेंगे तो आपको सॉल्यूशन देना पड़ेगा। स्पॉन्ज सिटी मिशन आपको लेके आने की जरूरत है, शहरों को ज़्यादा पारगम्य बनाना है ताकि पानी जो है मिट्टी धारण कर सके। कायाकल्प और शहरी परिवर्तन के लिए एक आपका क्या है अटल मिशन है, तो ये जो अमृत मिशन है बेसिकली इसको लागू करना पड़ेगा। स्ट्रॉन्ग वाटर डिस्पोजेबल सिस्टम लाना पड़ेगा, तो Mumbai storm water disposable system या ब्रिम स्टोर भी जिसको बोलते हैं, मुंबई शहर के जो पुराने स्ट्रॉन्ग ड्रेनेज सिस्टम है उनको ओवरहॉल करने की एक परियोजना है। 2005 में मुंबई की जो बाढ़ आई थी उसके बाद ये शुरू की गई थी। इन सब का क्या है कार्यान्वयन अच्छे तरीके से करने की जरूरत है। अब यहाँ पर देखिए हमें ट्री कवर बढ़ाने की जरूरत है ताकि जो हीट आइलैंड इफेक्ट है कम किया जा सके। टोरंटो और मॉन्ट्रियल में इस तरह की जो है पहले चल रही है। कम्युनिटी गार्डन्स बनाने की जरूरत है ताकि वाटर को रिटेंशन करने की कैपेसिटी बढ़े। ठीक है, अगर आप देखें तो ड्रेसडन में इस तरह का जो है काम चल रहा है। इसके अलावा हमें छतों को ग्रीन करने की जरूरत है। इससे क्या होगा, एक तो विंटर इंसुलेशन मिलेगा, स्टॉर्म वाटर रन ऑफ कम आएगा, समर हीट कंट्रोल होगा। शिकागो में देखिए इस तरह का काम किया जा रहा है। इसके अलावा परमेबल सरफेसेस हमें बढ़ाने पड़ेंगे ताकि मिट्टी नेचुरली रूप से पानी को सोख सके। चाइना में देखिए इस तरह की स्पॉन्ज सिटीज बनाई जा रही है जो मैंने आपको बताया था। तो ये काफ़ी अच्छे आप कह सकते हैं एग्जाम्पल्स हैं विद कंट्री नेम, जिनको अगर आप आंसर में लिखेंगे तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, इस बात की गारंटी मैं देती हूँ, राइट। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये टॉपिक खत्म होता है। एक लास्ट चीज बस देख लेते हैं कि वर्षा जल संचयन, हमें जो बारिश का पानी है उसको ऐसे बिखराना नहीं है, ऐसे फैलाना नहीं है, बाढ़ के रूप में वेस्ट नहीं करना है जो बह के समुद्र में मिल जाता है, हम इसे स्टोर कर रहे हैं। अगर हम पानी को बेटर तरीके से स्टोर कर पाएंगे तो बाढ़ नहीं आएगी, दूसरा उस पानी को हम यूज पर कर पाएंगे अपनी आवश्यकताओं के लिए। तो इसमें भारी निवेश करने की आवश्यकता है। जो हमारे ग्राउंड वाटर बेसिकली कैपेसिटीज है उसको इंक्रीज करने की आवश्यकता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखिए जल संवेदनशील शहरी डिजाइन, ये ऑस्ट्रेलिया में चल रहा है।
जहाँ पे बेसिकली शहरी जल का जो अपवाह है और जो अपशिष्ट जल है उसको भी एक संसाधन के रूप में माना जाता है। इसी तरह न्यूयॉर्क में एक एग्जाम्पल है रेन गार्डन का, यहाँ पे जो प्रदूषित जल अपवाह है उसको इकट्ठा किया जाता है, जमीन सोख लेती है, पॉल्यूशन को फिल्टर किया जाता है, देन उसको रीयूज किया जाता है। तो देखिए ऐसा नहीं है प्रॉब्लम हर जगह है, बट सॉल्यूशंस के साथ काम हो रहा है। इंडिया को भी इन सारी चीज़ों से क्या है सीखने की ज़रूरत है। तो मुझे उम्मीद है ये टॉपिक आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा और आगे भी बहुत जल्द एक अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको मिलूंगी। तब तक बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिएगा। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।